तो हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel A S S education के एक और शानदार वीडियो में। जैसा कि फ्रेंड्स आप सभी का आज बायोलॉजी का पेपर है, तो आज का जो बायोलॉजी का पेपर, जीव विज्ञान का पेपर आज ही लीक आउट हुआ है। तो यह पेपर देख लीजिए पूरी तरीके से, जो कि आपका बायोलॉजी का पेपर तीन सौ सैंतालीस सी एल, जो कि मॉडल पेपर इसी के अंतर्गत ऐसे ही पे-, पूरा पेपर आएगा। तो पूरा पेपर हल सहित है, एक बार ज़रूर पूरा देख लीजिएगा, तभी पेपर देने जाइएगा, ठीक, ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए और अच्छा आपका नंबर आ जाए, ठीक। तो आपको पूरा प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए पंद्रह मिनट मिलेगा, ठीक। सत्तर नंबर का पूरा क्वेश्चन है, तीन घंटे पंद्रह मिनट का आपका जो टाइम है वो टाइम रहेगा, और उसके बाद आपको पंद्रह मिनट टाइम मिलेगा पढ़ने के लिए, ठीक, और तीन घंटे आपको पूरा पेपर करना है, ठीक। तो सबसे पहले आपको बहुविकल्पी प्रश्न है, जो कि सही विकल्प को चुनकर अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिखिए, ठीक। गलती ये मत कीजिएगा भाई कि पूरा आप पूरा क्वेश्चन पढ़िएगा, फिर उसके बाद जो आपको चारों ऑप्शन में जो सही है वही टिक कर देना है, ठीक। तो पहला इसमें से है, निम्नलिखित में से कौन सी वायु परागण की विशेषताएं नहीं है। पहला है हल्के परागण, दूसरा है बेह-, बेहतर अनुवृत्त पुकेसर, ठीक, और बेहतर एवं पिच्छ असंख्य बीज जाल, ठीक। इसमें से आपको दूसरा ऑप्शन दिख रहा है सही किया गया है, तो यही ऑप्शन क्या है, सही है, ठीक। खा में है कि दा-, दंत कोशिका अरक्त ग्लू ग्लूमेट्रिक अम्ल और निम्नलिखित में से किस एमिनो अम्ल के प्रति प्रतिस्थापन से होता है, ठीक। तो यह भी एक नंबर का क्वेश्चन है, बहुविकल्पी क्वेश्चन है, जो कि आपको बहुविकल्पी क्वेश्चन में क्या करना है कि भैया आपको सिर्फ टिक लगा के अपने अभ्यास पुस्तिका में, आप पेपर में टिक नहीं लगाएगा, सिर्फ आपके अभ्यास पुस्तिका में, अभ्यास पुस्तिका में ही इस क्वेश्चन को लिख दीजिएगा, ठीक। इसमें है लाइसिन और मेथे, मिथाइल ओइन और वायलिन और उसके बाद सेरीन, ठीक। तो इसमें वायलिन क्या है, सही है, ठीक। अब देखिए प्रत्येक प्रतिच्छद अणु में कितने पॉइंट बंद होते हैं, तो छह चार दो एक, ठीक। तो इसमें छह वाला क्या है, सही है, ठीक। अब देखिए कि बायो, इसमें ख नंबर, ख नंबर आपका जो क्वेश्चन है वो है बायो ग्रो एक्टिक वृद्धि के लिए कायम ज्ञान वाली अनुकूलतम परिस्थितियों में निम्नलिखित में से कौन सी नहीं है, ठीक। तो पहला है तापमान, विटामिन या फिर लवण या उपयुक्त में सभी। तो इसमें क्या करना है कि उपयुक्त में सभी टिक लगा देना है, ठीक। इस तरीके से आपके बहुविकल्पी प्रश्न थे, ठीक। तो यहाँ से निश्चित उत्तरीय प्रश्न, निश्चित उत्तरीय प्रश्न मतलब आपको निश्चित कुछ कम शब्दों में ही लिखना है, ठीक। तो पहला क्वेश्चन है कि आप एक्जेलिक और कोमेलाइन कौन से दो प्रकार के पुष्प का उत्पादन करते हैं, इनका नाम बताइए। ठीक, तो यहाँ से आपके ये भी एक नंबर का क्वेश्चन है। देखिए एक बटे दो प्लस एक बटे दो दिया गया है। ठीक, तो यहाँ से एक नंबर का ये भी क्वेश्चन है। ठीक, तो सिर्फ आपको पुष्प का नाम लिख कर कर देना है, बस आपको एक नंबर पूरी तरीके से मिल जाएगा। ठीक, खा में है कि फेंड्रिक्स, चलिए देखिए खा नंबर दूसरे में खा नंबर है कि फेरिक और ग्रेफिल ने किस जीवाणु का प्रयोग करने में कर प्रयोग अपने शोध में किया था, उस जीवाणु द्वारा जनित रोग का नाम लिखिए। ठीक, जीवाणु का नाम लिखना है और रोग का नाम लिख के आपको एक नंबर मिल जाएगा। ठीक, देखिए स्त्री जनन तंत्र में अंडोत्सव के पश्चात अंडाशय में उत्तेजित अंडु अंडाणु के संग्रह उत्तरदायित्व भाग का नाम बताइए। ये भी क्या है, एक नंबर का क्वेश्चन है। ठीक, खा नंबर में है कि मेंडल वंश का वांशी वंशागति सिद्धांत किन कड़वों कारणों से 1900 तक अज्ञात रहा, किन्हीं दो को लिखिए। ठीक, आपको क्या लिखना है कि सिर्फ दो लोग, दो का नाम लिख देना है। ठीक, आपके पूरे पूरे एक नंबर मिल जाएंगे। देखिए अंगन दूसरे का अंगन नंबर में है कि नत्रजन स्थितिकरण के लिए उत्तरदायित्व किन्हीं दो साइनो बैक्टीरी बैक्टीरिया के नाम लिखिए। ठीक, ये भी आपके एक नंबर का क्वेश्चन है। ठीक, यहाँ से शुरू होता है अति लघुत्तरीय प्रश्न। अति लघुत्तरीय प्रश्न में तीन नंबर से जो दो दो नंबर का प्रश्न है। ठीक, अति लघुत्तरीय में आपको लिखना भी है। ठीक, ज़्यादा ज़्यादा लिखना पड़ेगा। इसके लिए आपको तीसरे का का जो दिया गया है, मटर के लंबे पौधों को के जीनोटाइप निर्धारित के लिए किस प्रकार का संक्रमण किया जाता है, व्याख्या कीजिए। ठीक, आपको कम से कम एक डेढ़ पेज लिखना है, तब जाके आपके दो नंबर मिलेंगे। किस तरीके से संक्रमण किया जाता है, ठीक, तो उसका आपको लिखना है। ठीक, यहाँ से ख नंबर में है सही विलुप्तता की व्याख्या कीजिए। सह विलुप्तता की व्याख्या करना है। ठीक, आप अच्छे से समझ लीजिएगा। ठीक, बोर्ड पेपर में कोई भी क्वेश्चन आता है आप पूरी तरीके से करके आइएगा। प्रति प्रतिरक्षी अणु के संचार का केवल चित्र बनाइए। ठीक, यहाँ से चित्र बनाना है। ठीक, लैंक नंबर जो क्वेश्चन दिया गया है, लैक प्रचलेक ओपरान में जेड एवं पाई वाई जिन किस किस एंजाइम का कुटलेखन करते हैं, उसके कार्यों का उल्लेख भी कीजिए। ठीक, अब उसके बाद अंगा नंबर क्वेश्चन है कि जैविक कार्बनिक खेत खेती पर टिप्पणी लिखिए। कार्बनिक जो जैविक होते हैं उस पर कार्बनिक पदार्थ जो होते हैं उनका क्या लिखना है, खेती पर टिप्पणी लिखना है। ठीक, अब उसके बाद यहाँ से प्रश्न नंबर चार का का जो कि लघु उत्तरीय प्रश्न है, आपके पूरे पूरे यहाँ से तीन तीन नंबर के प्रश्न हैं, ठीक। तो इनको भी कम से कम दो से ढाई पेज आप लिखेंगे अच्छे से, तब जाके आपको पूरा नंबर मिलेगा, ठीक। आभासी फल एवं वास्तविक फल में क्या अंतर है? सेब किस प्रकार की कोटि का फल है, क्या और क्यों, ठीक। तो इसको क्या करना है आपको, सेब किस कोट के फल है इसके बारे में लिखना है, ठीक। आपके तीन नंबर का क्वेश्चन है तो अच्छे से लिखिएगा ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए और अच्छा नंबर मिल जाए। देखिए चौथे से ख नंबर क्वेश्चन है कि मेंडल ने अपने प्रयोग में मटर के पौधे का चयन क्यों किया था। तो यहाँ भी तीन नंबर का क्वेश्चन है, ठीक। अच्छे से समझ लीजिए, देख लीजिए ताकि आपको अच्छे से बोर्ड पेपर में आता है तो कर लीजिएगा, ठीक। चौथे का ग है बिलोडिज हैज रिएक्टर की व्याख्या कीजिए, ठीक। यह भी तीन नंबर का क्वेश्चन है। ख नंबर में है कि संभार तंत्र वृद्धि की व्याख्या समीकरण कीजिए, ठीक। इसका तीन नंबर का, यह भी कितने नंबर का है, तीन नंबर का क्वेश्चन है, ठीक। इसको भी अच्छे से समझ लीजिएगा ताकि आपको अच्छे से पूरा कर सके। अंग देखिए पांचवें का का है अंडन अंडजनन की व्याख्यात्मक चार्ट का आरेखीय निरूपण कीजिए, ठीक। यह भी तीन नंबर का क्वेश्चन है, ठीक। पांचवें का खा है कि सक्रिय प्रतिरक्षा एवं टीकाकरण पर संक्षिप्त में टिप्पणी लिखिए, यह भी तीन नंबर का आपका क्वेश्चन है, ठीक। किन्हीं तीन संवाहक रहित विधियों का उल्लेख कीजिए जिनका पुनियोगज डीएनए को सक्षम परको परपोषी कोशिकाओं में प्रवेश करने के लिए उपयोग किया जाता है। ये भी तीन नंबर का आपका क्वेश्चन है, ठीक। इसको भी अच्छे से समझ लीजिए अच्छे से ताकि लिख सकिए, ठीक। प्रकाश जंतु और पौधे के विवरण वितरण को किस प्रकार प्रभावित करता है, उदाहरण सहित व्याख्या कीजिए। यह भी आपके तीन नंबर का क्वेश्चन है, ठीक। प्रश्न नंबर छह में है कि वर्ण वर्ण पिता की समान पुत्र पुत्री का विवाह समान पुरुषों से होने पर वर्धता की वाहन की संभावना उसके पुत्र में क्या होती है, वंशावली चार्ट सहित व्याख्या कीजिए। इसको क्या करना है कि आपको चार्ट बना के मतलब कि उसी में पेपर में ही, क्या आप चार्ट बा, बाहर से ले गए जाएंगे? नहीं भाई, आपको चार्ट वहीं से आपको पेपर में ही बना देना है। बना के आपको अच्छे से उसके यक्स वाई या गुणसूत्र के बारे में अच्छे से लिख देना है, ठीक। जानवरों में मवेशी और सुअरों को मारकर उनके अग्नाशय से प्राप्त इंसुलिन के किन्हीं तीन कमियों का उल्लेख कीजिए, ठीक। इसमें क्या करना है, उनकी कमियों का क्या करना है, उल्लेख करना है। ग नंबर में है स्व स्थानों में इन सिटू एवं बाह्य स्थानों में एक्स सिटू संरक्षण का टिप्पणी लिखिए। ये भी तीन नंबर का क्वेश्चन है, ठीक। इसको भी अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, ठीक। इसमें देखिए स्पर्धा और परजीविता के उदाहरण सहित व्याख्या कीजिए, यह भी तीन नंबर का क्वेश्चन है, ठीक।
तो इसको भी अच्छे से देख लीजिएगा। ठीक, देखिए अब यहाँ से आ जाता है विस्तृत उत्तरीय प्रश्न, जो कि आपकी विस्तृत उत्तरीय प्रश्न है सात सात नंबर का। निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर विभेद लिखिए, जो कि आपके पाँच नंबर का क्वेश्चन है। तो आप देखिए बीज पात्र धारा एवं बीज पात्रो पात्रोपारिक, ठीक, या फिर परिभूषण पुष्प एवं फल भित्ति, यह तीसरा नंबर में है अध्यावरण एवं बीज चोल। ठीक, इस तीनों में से आपको जो समझ में आता है उस पर टिप्पणी लिख देनी देनी है। ठीक, अब देखिए अथवा में करके दिया गया है परसाव एवं परि, पर, परसाव को परिभाषित कीजिए। इस प्रक्रिया के दौरान शामिल होने वाले विभिन्न हार्मोन्सों का नाम विवरण लिखिए। ठीक, इस तरीके से करना है, चाहे आप अथवा में दोनों में से चाहे जो आपको समझ में आता है उसे कर दीजिएगा। ठीक, अब देखिए यहाँ से कि आठवां नंबर क्वेश्चन जो है, निम्नलिखित क्रोमोसोमियो असामान्य असामान्य विन्यास के उत्पन्न विकारों का वर्णन कीजिए। ठीक, पहला है कि क्रोमोसोम 21 की त्रिसूत्रता एवं एकाध्रिसूत्रता के लिखे लिए लिखना है। ठीक, दूसरा में है X X Y X S Y क्या है, ठीक, इसके बारे में लिखना है। अथवा में करके लिखना है आनुवांशिक कूट की प्रमुख विशेषताओं की व्याख्या कीजिए, जो कि आपके पाँच नंबर का क्वेश्चन है। ठीक, इसको भी अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। ठीक, देखिए प्रश्न नंबर नौवा है कि निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर संक्षिप्त में टिप्पणी लिखिए। तो इन तीनों में से आपको जो समझ में आता है, ठीक, चाहे मानव जीवाणु परियोजना पर लिखना है या अंतर जातीय स्पर्धा उदाहरण सहित लिखना है या फिर एंडेनोसियम डीएमिनेज की कमी, ठीक, इन सभी पर जो भी आपको समझ में आता है तीनों में से दो पर संक्षिप्त में टिप्पणी लिखना है, जो कि पाँच नंबर का क्वेश्चन है। अच्छे से इस पर टिप्पणी लिख दीजिएगा, कम से कम दो से ढाई तीन तीन पेज आपको अच्छे से लिखना है ताकि आपके पाँच नंबर पूरी तरीके से मिल जाए। ठीक, अब यहाँ से अथवा में करके दिया गया है स्पर्श संतमन क्या है, समान कोशिकाओं किस प्रकार कैंसरी कोशिकाओं से इस रूपांतरित हो जाती हैं, समझाइए। ठीक, या तो फिर इसको कर देना है। ठीक, इन दोनों में से आपको टिप्पणी लिखना नहीं आता है तो आप इसको कर दीजिएगा, आपके पूरे पाँच नंबर मिल जाएंगे। ठीक, इस तरीके से पूरा पेपर था। ठीक, तो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। ठीक, मिलते हैं और किसी मज़ेदार वीडियो में, तब तक के लिए thank you, take care, good bye, जय हिंद। पेपर देने जाने से पहले इस पेपर को ज़रूर पूरा देख लीजिएगा।